हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? जैसा कि आप लोग जानते हो, बहुत दिन बाद हम आज रिएक्शन पढ़ने वाले हैं और वो भी कार्बोनिल ग्रुप की रिएक्शन। मैंने जैसे कि आप लोग को बताया था कि बहुत टाइम लग गया है हमें कार्बोनिल ग्रुप के रिएक्शन मैकेनिज्म को सिखाने में, जैसा कि कल पेपर भी है परसों टेन डेट को एल्डिहाइड एंड कीटोन की, तो इसके लिए I am really sorry for that. तो आप सभी को मैं फिर से यूट्यूब के वेक्टर की यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का मैं स्वागत करता हूं। मैं आपका केमिस्ट्री एजुकेटर सूरज सिंह। जैसे कि आप देख पा रहे हैं पैनल पर लिखा हुआ है कार्बोनिल ग्रुप रिएक्शन, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ऐसा हो नहीं सकता कि अगर कार्बोनिल ग्रुप का चैप्टर पूछा जाए उसमें नेम रिएक्शन या कोई भी इससे रिलेटेड क्वेश्चन ना आए, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में ऐसा आज तक हुआ नहीं है। तो बेसिक फंडामेंटल ये है कि हम जो कार्बोनिल ग्रुप में पढ़ते हैं ना, तो कार्बोनिल ग्रुप में हम जो रिएक्शन को पढ़ रहे होते हैं, बेसिकली हम वहां पे बेस कैटलाइज या एसिड कैटलाइज का मैकेनिज्म का इस्तेमाल करके इनोलेट एंड नॉर्मली बनाते हैं, जो बहुत ही फेमस रिएक्शंस हैं। एल्डोल की बात कर लीजिए, है ना, कैनिजारो की बात कर लीजिए, नोवेंजल की बात कर लीजिए, पर्किन की बात कर लीजिए, क्लेजन कंडेंसेशन की बात कर लीजिए, है ना, इंटरमॉलिक्यूलर, रेट्रो एल्डोल, बहुत सारी रिएक्शंस हैं जो बेसिकली कार्बोनिल ग्रुप के ऑन बिहाफ पे टेंड्स आउट करती जरूर है, लेकिन उसमें कहीं ना कहीं अगर हम मैकेनिज्म की बात करें तो इनोलेट का फॉर्मेशन हो जाता है। तो इनोलेट का फॉर्मेशन होना बहुत ही स्वाभाविक है, क्योंकि हमारे पास एल्डिहाइड ग्रुप्स होते हैं, क्योंकि हम कार्बोनिल ग्रुप पढ़ रहे हैं उसमें एल्डिहाइड ग्रुप की रिएक्शंस होती हैं, चाहे वो कीटोनिक ग्रुप को आप लेकर के आए, तो हर एक रिएक्शन अलग अलग तरीके से बिहेवियर शो करती है। अगर हम इनोलेट बनाएं इसका, तो इनोलेट का मतलब क्या है, इनोलेट कैसे बनता होगा? अगर हम मान लीजिए यहाँ पे एक कंपाउंड लेते हैं C H three C O O H और इसको, इसको हम ट्रीट करते हैं बेस के साथ। मान लीजिए हम कोई बेस लेके आए ओ के ऊपर माइनस माइनस, ये क्या करता है, ये ऐसे ट्रीट करके एच को प्रोटॉन को डीप्रोटोनेट कर लेता है, यहाँ से अपस्टेक कर लेगा। यहाँ से जब ये अपस्टेक कर लेगा तो अपने पास क्या बनेगा, यहाँ पे आप देखिए उसके ऊपर माइनस और यहाँ पे ये चीज होती है, और यहां से H लेकर के पानी की फॉर्म में ये बाहर निकल जाता है। अभी बाद में इसके साथ क्या करता है, रिजोनेट कर जाता है। रिजोनेट कर जाएगा तो आप देख पा रहे हैं यहाँ पे एक स्ट्रक्चर आपके पास डिजाइन होगा जो कि पूरी तरह से इनोलेट, इस फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, इनोलेट फॉर्मेशन बोलते हैं। यहाँ पे स्ट्रक्चर जो देख पा रहे हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इनोलेट। तो यानी कि बेसिक फंडामेंटल इस रिएक्शन में यही है कि हम जितनी रिएक्शन करने वाले हैं या फिर पढ़ने वाले हैं तो उसमें हम क्या करने वाले हैं, इनोलेट का फॉर्मेशन करेंगे, राइट। तो हम सारी मैकेनिज्म को इनोलेट के थ्रू करने वाले, चाहे वो एल्डोल की बात करनी है, एल्डोल की ऑन बिहाफ में सारी रिएक्शन होती है, बहुत ज़्यादा सिमिलर रिएक्शंस है, बहुत सेम टाइप के हैं, कई कई रिएक्शंस ऐसी हैं सेम प्रोडक्ट बनते हैं, बस आपके रिएक्टेंट और जो उसके ऊपर लगने वाले बेस हैं या न्यूक्लियोफाइल है वो अलग अलग होते हैं आपके। तो चलिए वन बाय वन डिस्कस करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करने वाले हैं एल्डोल की। जैसे कि आप बात जानते हैं एल्डोल, एल्डोल कोई साइंटिस्ट नहीं थे, aldol that is aldehyde and alcohol group दोनों को मिलाकर के एल्डोल बनाया गया, that is aldol and again goes right now condensation. तो एल्डोल एक बार होगा, एल्डोल प्रोडक्ट बनेगा, उसके बाद आपका कंडेंसेशन हो जाएगा। तो ये रिएक्शन मैकेनिज्म कैसे ट्रांसमिट होता है, किस तरह से काम करता है, चलिए हम बात करते हैं। तो चलिए हम बात करते हैं ALDOL CONDENSATION की। तो हम पहली रिएक्शन जो कार्बोनिल ग्रुप के ऑन बिहाफ में पढ़ने वाले हैं उसका नाम है ALDOL CONDENSATION। चलिए हम देखते हैं ALDOL CONDENSATION क्या होता है। यहाँ पे देखिए ALDOL CONDENSATION, राइट। तो होता क्या है, बहुत सिंपल से है। मान लो हम एक रिएक्शन लिखते हैं एक छोटी सी जनरल, जनरल क्लास हम अगर हम बात करें तो होता क्या, आप देखिए यहाँ पे अगर मान लीजिए मैंने लिखा C H three C O O H, ठीक है, एल्डिहाइड लिखा एक्चुअली, और this reaction will perform by dilute NaOH। किसके रिएक्शन में होती है, डाइल्यूट NaOH का हम इस्तेमाल करते हैं, और यहाँ हम इसके टू मोल्स लेते हैं। बेसिक फंडामेंटल आप अभी समझिए। तो यहाँ जो हमें प्रोडक्ट ऑब्टेन होता है वो ऑब्टेन होता है कुछ इस तरह से, सी एच थ्री सी एच, यहाँ पे एच होता है और यहाँ पे सी एच टू होता है और यहाँ पे आपके पास एल्डिहाइड ग्रुप होता है, राइट। तो ये जो है एल्डोल प्रोडक्ट है, ये क्या है आपका एल्डोल प्रोडक्ट, इसी को हम बोलते हैं एल्डोल प्रोडक्ट, ठीक है। ये कंडेंस फॉर्म नहीं है, कंडेंसेशन फॉर्म नहीं है, राइट।
हम जो एल्डोल प्रोडक्ट बनाते हैं ना, कई बार क्या होता है, ये स्टेबल होता है 5 टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक। जो एल्डोल प्रोडक्ट बनता है हमारा 5 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड, 5 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक स्टेबल होता है, लेकिन ये हाई टेम्परेचर पे क्या होता है, एलिमिनेशन हो जाता है। Eliminate, elimination reaction will takes place, right. जब हम बहुत ज्यादा टेम्परेचर करते हैं, 60 70 80 या ज्यादा हाई टेम्परेचर पे जाते हैं, तो ये ज्यादा स्टेबल नहीं होते हैं हाई टेम्परेचर पे, ये एलिमिनेशन रिएक्शन टेक्स प्लेस करते हैं। सबसे खास बात मैं बता दूं कि एल्डोल में जो एलिमिनेशन रिएक्शन होती है वो एलिमिनेशन रिएक्शन E1CB के थ्रू होती है। किसके थ्रू होती है? E1CB मैकेनिज्म। तो यहाँ पे जो एलिमिनेशन परफॉर्म होगा, ये बात नोट कर लीजिएगा आप, एलिमिनेशन आप कॉन्जुगेट बेस फर्स्ट ऑर्डर, राइट। तो यहाँ पे जो एलिमिनेशन होता है वाटर का, जो डबल बॉन्ड या डिहाइड्रेशन आप कर रहे हो, वो एलिमिनेशन जो है E1CB मैकेनिज्म के थ्रू परफॉर्म होता है। और दूसरी सबसे खास बात है, ये डाइल्यूट NaOH के साथ होता है, राइट। तो हम अगर इसकी मैकेनिज्म की बात करें तो चलिए हम बात करते हैं मैकेनिज्म, ये तो जनरल क्लास था। अगर हम इसकी मैकेनिज्म की बात करें, ठीक है, अगर हम इसकी मैकेनिज्म की बात करें तो कैसे होता है, आप यहाँ पे फर्स्ट स्टेप में देखिए हमारे पास क्या था, ये कंपोनेंट था हमारा रिएजेंट, राइट। यहाँ पे एच लगे हुए थे, यहाँ पे एच लगे हुए थे, यहाँ पे एच। हमने क्या किया, फर्स्ट स्टेप में क्या करते हैं, हम बेस मिला देते हैं, OH माइनस, राइट। बेस क्या करता है, यहाँ से प्रोटॉन को अपस्टेक कर लेगा, राइट। तो यहाँ से प्रोटॉन कोई भी एक ले सकते हो आप। और दूसरी सबसे खास बात, जो एल्डोल होते हैं उनके कम से कम एक अल्फा कार्बन हमेशा होना जरूरी है, उसमें एक एच भी होना का होना बहुत आवश्यक है, ठीक है, नेसेसिटीज है, ये कंडीशंस है। एल्डोल तभी परफॉर्म होगा जब आपके एल्डिहाइड कार्बन के बगल में एक कार्बन हो और उसमें एक अल्फा एच होना चाहिए, तभी ये परफॉर्मेंस होगी, अदरवाइज नहीं होगी। हमने OH के संपर्क में लेकर OH को H2O, यहाँ पे क्या निकाल देंगे हम, ये OH यहाँ से क्या करेगा, डीप्रोटोनेट कर देगा, यहाँ से प्रोटॉन्स, यहाँ पे क्या बन जाएगा, कार्बोनाइन बन जाएगा यहाँ पे, दिस वन, ये आप देख पा रहे हैं यहाँ पे दिस वन। तो ये आपस में क्या करते हैं, रेजोनेंस करते रहते हैं, आपस में रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। अगर हम इसका रेजोनेंस कीजिए, जैसा कि आप मैंने आपको ऊपर मैंने ड्रॉ करके दिखाया था, ये के ऊपर माइनस आ जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड आ जाएगा, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच आ जाएगा, राइट। वो आप एच को मेंशन कर लीजिएगा। तो ये हमारे साथ रेजोनेंस करते रहे। इनोलेट हमने बना लिया, हमने बताया था कि जितनी रिएक्शन परफॉर्मेंस होती है उसमें इनोलेट का फॉर्मेशन होता है, राइट। तो हमने क्या बना लिया, इनोलेट। ये इसका रिजोनेटिंग कॉन्जुगेट या कैनोनिकल स्ट्रक्चर बोलते हैं, जो काफी तेजी से क्या करते हैं, रेजोनेंस करते हैं, राइट। अच्छा, अब ये कंपोनेंट हमने इसका इस्तेमाल कर लिया, राइट। तो अब हम करते क्या है, बेस का इस्तेमाल करके हमने ये रिएक्शन को परफॉर्मेंस कर ली, राइट। अब ये हमने एक एक मोल लिए थे इसके, हमने यहाँ पर रिएक्शन में कितने रिप्रेजेंट करते हैं, हम 2 मोल्स लेते हैं, है ना। अब ये कार्बन क्या करता है, रिएक्शन को परफॉर्म करेगा, ये क्योंकि रेजोनेंस करते रहते हैं, ये कंपोनेंट क्या होता है, हमेशा रेजोनेट करते रहते हैं। तो होता क्या है कि अगर हम सेकंड स्टेप की बात करें, यहाँ पे अगर हम दूसरे स्टेप की बात करें तो हो क्या रहा है, आप यहाँ पे ध्यान से देखिए, हमारे पास क्या है, ये चीज है, है ना, दिस वन। अब हमको बता दें आपको, और हमारे पास एक दूसरा रिएजेंट भी होता है, हम इसके दो सब्सटेंस का इस्तेमाल करते हैं, एक तो ये वाला, यहाँ पे ऐसा नहीं लिखते हैं, हम ऐसे लिखते हैं, ठीक है। हम दो एलिमेंट्स का इस्तेमाल करते हैं, दो मोल्स मॉलिक्यूल्स इसके लेते हैं, सी एस थ्री, राइट। ये अब ये जो माइनस चार्ज है कार्बन है, ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर पर अटैक करता है, आपको पता है, ये ऐसे रेजोनेट करके इसके साथ घूमता रहेगा, ठीक है। तो ओ के ऊपर माइनस जो होता है वो वापस से रिट्रेस होकर के ये कार्बन क्या करेगा, इस न्यूक्लियोफिलिक सेंटर पर अटैक करेगा और ये चीज यहाँ पे टर्मिनेट कर जाएगी, है ना। बहुत सिंपल सा मैकेनिज्म है। तो हम जरा आगे लिखें इस बात को, इस बात को जब हम आगे लिखते हैं तो ये रिएक्शन में तो ये होता क्या, जरा ध्यान से देखिए, C S three C O के ऊपर क्या आ जाएगा आपका, माइनस आ जाएगा, यहाँ पे एच आ जाएगा, और यहाँ पे क्या है, यहाँ पे कार्बन है, यहाँ पे एच लगे हुए हैं, और यहाँ पे क्या है आपके पास सी डबल ओ एच। हमारे पास ये बन के तैयार हो गया, एक इंटरमीडिएट बना आपका, कार्बन वाला इंटरमीडिएट बन गया। हमारे पास क्या था, वाटर, हमने पानी सिस्टम में मिला रखा था, है ना, तो ये माइनस क्या करेगा, प्रोटॉन को अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा, पकड़ लेगा। तो अगर पकड़ लेगा तो होगा क्या, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए आगे, ये हो जाएगा सी एच थ्री, यहाँ पे सी, यहाँ पे ओ एच, यहाँ पे भी एच, यहाँ एच, और ये एलिमेंट्स आपका ये बन के तैयार हो जाएगा। आप सब जगह क्या लगा लीजिए, एच लगा दीजिए, ठीक है। अब देखिए ये प्रोडक्ट आपका बन गया जो हमने ऊपर बनाया था। मैंने किया क्या, यहाँ पे हमने क्या किया, एक अपने एक मूल रीजन का इस्तेमाल किया, हमने उसमें बेस मिला दिया। बेस का काम है एसिडिक एच को निकालना। बेसिक फंडामेंटल यही होता है कि बेस क्या करते हैं, एसिडिक एच को रिमूव करते हैं। तो एल्डिहाइड ग्रुप के बगल वाला कार्बन जो है काफी ज्यादा एसिडिक भी है और अल्फा कार्बन भी है, और दूसरा कोई अल्फा कार्बन है नहीं, हमेशा नेबरिंग कार्बन के एच को हमेशा क्या करते हैं, निकालते हैं, क्योंकि इसके बगल वाला एच क्या होता है, काफी हाईली एसिडिक होता है, ठीक है। इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट कर रहा है ना, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, प्लस आई इफेक्ट लगा रहा है, राइट। तो हम क्या करते हैं, यहाँ से प्रोटॉन को डिस्ट्रैक्ट करके यहाँ पे माइनस चार्ज लेते हैं, इनुलेट बना लेते हैं। इसका इनुलेट बना लेंगे, ओ के ऊपर माइनस चार्ज के साथ इनुलेट बनता है, ये कॉन्जुगेटेड होते हैं सिस्टम। हमारे पास जो ओ के ऊपर माइनस आया था यहाँ पे, हमने वही सिस्टम बना के रखा है, वो माइनस रिट्रेस होकर के फिर से क्या करता है, अटैक कर देता है। ये कार्बन न्यूक्लियोफाइल क्या करेगा, यहाँ पे अटैक कर देगा। और जब अटैक करेगा तो क्या होगा, इस तरह से कंपोनेंट का फॉर्मेशन हो जाएगा। हमने सिस्टम में क्या निकल रहा था, पानी, एच टू निकल रहा था, है ना। तो एच टू का जो एच हो जाएगा इसको डोनेट हो जाएगा, है ना। तो एच डोनेट हो जाएगा तो यहाँ पे अल्कोहल, फिर OH माइनस क्या हो जाएगा, फ्री हो जाएगा। वो OH माइनस फिर से रिएक्शन को पार्टिसिपेट करेगा, क्योंकि हम यहाँ इस्तेमाल क्या कर रहे थे, डाइल्यूटेड NaOH, इसी का OH फिर इसी को मिल जाएगा, है ना। इस रिएक्शन में वापस से OH हमको क्या करेगा, रिट्रेस हो जाएगा, मिल जाएगा। तो ये रिएक्शन फिर से टर्मिनेट होती रहेगी, यानी कि बार बार चलती रहेगी। अगर हम इस रिएक्शन के टर्मिनेट करते हैं, बार बार चलती रहेगी, तो आपको पता है ये रिएक्शन क्या हो जाएगी, बार बार आपके क्या क्या चलती रहेगी, ये रिएक्शन बार बार चलती रहेगी, रिट्रेस होती रहेगी, क्योंकि आपका OH बार बार निकलता रहेगा, तो आप रिएक्शन को बार बार सपोर्ट करते रहेंगे। तो इतनी बात हमें लगता है अब आपको समझ में आ गई होगी। एक बार फिर से आप इसको देख लीजिए कैसे हुआ है। यहाँ पे OH माइनस होता है बेस, जो कि डाइल्यूट NaOH होता है, यहाँ से H को डिप्रोटोनेट कर देता है, यहाँ पे हम प्रोटॉन को निकाल लेता है, यहाँ पे आपका इनोलेट का फॉर्मेशन होगा। सारी रिएक्शन में क्या बनता है, हमारे इनोलेट के फॉर्मेशन होते हैं, आपको पता है। And this will be again nucleophilic reactions, है ना, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शंस हो जाएगा, ये यहाँ पे जुड़ जाएगा। और ये जो पानी निकल रहा था यहाँ पे H क्या करेगा, अटैच कर देगा, O के ऊपर माइनस, इसको प्रोटॉन बहुत पसंद है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये एल्डोल प्रोडक्ट, इसको हम क्या बोलते हैं, एल्डोल प्रोडक्ट, <clears throat> ठीक है। तो इसको बोलते हैं हम क्या, एल्डोल प्रोडक्ट, राइट। ये बन के आपका तैयार हो गया, ठीक है। तो इतनी बात आपको समझ में आ गई। अगर हम इसकी रेट ऑफ रिएक्शन यानी ऑर्डर ऑर्डर की बात करते हैं, तो जरा हम रेट ऑफ रिएक्शन की अगर हम बात करें तो कैसे इसका रेट डिसाइड करेंगे, चलिए हम देख लेते हैं रेट कैसे डिसाइड करते हैं, राइट। तो हम रेट की अगर बात करें तो जब रेट ऑफ रिएक्शन, यहाँ पे देखिए काइनेटिक्स, इसके हम काइनेटिक्स की बात करें तो व्हाट्स गोइंग ऑन, ठीक है। हम डाइल्यूट NaOH का इस्तेमाल कर रहे थे, अगर हम रेट ऑफ रिएक्शन लिखते हैं तो आपको पता है के टाइम्स यहाँ पे कुछ आएगा और कुछ यहाँ भी आएगा, है ना। एवरीबॉडी is right now कि यहाँ भी कुछ आएगा कुछ यहाँ भी। तो जो ये स्टेप आप देख रहे हो यहाँ पे, ये वाली स्टेप आपकी आरडीएस होती है। ये स्टेप क्या होती है, रेट डिटर्मिनेटिंग स्टेप्स होती है, राइट। तो रेट डिटर्मिनेटिंग का ही रेट ऑर्डर लिखवाएंगे, तो चलिए जरा इसका ऑर्डर लिखते हैं। तो ऑर्डर कैसे आएगा, ये reaction C S three C H O ये लिखेंगे, और यहाँ पे ये जो आपका इनोलेट बन रहा है, इनोलेट का मतलब ये, ठीक है, ये इन दोनों पे ये बात क्या होती है, डिपेंड करती है। यहाँ पे तो हम देख लिए, लेकिन ये जो कंपोनेंट आ रहा है ये इक्विलिब्रिया को बैलेंस कर रहा है। कहाँ से आ रहा है सर? ऊपर से। ये इक्विलिब्रियम को बैलेंस करते हुए आ रहा है। तो जब ये इक्विलिब्रियम को बैलेंस करेगा तो इसके लिए हमें क्या निकालना पड़ेगा, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट निकालना पड़ेगा। जरा निकालिए इस वाली रिएक्शन के लिए, अगर हम इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की वैल्यू निकालें तो कैसे लिखेंगे? आपको पता है चैप्टर नंबर सेवन केमिकल इक्विलिब्रिया आप पढ़े होंगे, तो प्रोडक्ट डिवाइड बाय रिएक्टेंट होता है। यहाँ पे सी आ जाएगा, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, यहाँ पे एच आ गया, यहाँ पे ये आ गया। सी राइट नाउ ये प्रोडक्ट हो जाएगा हमारा, और ये क्या है, रिएक्टेंट्स है। रिएक्टेंट में क्या है आपका C H three C H O, और दूसरा क्या है आपका न्यूक्लियोफाइल ओ एच माइनस। हमको इसकी वैल्यू चाहिए, तो इसकी वैल्यू चाहिए तो हमको इसको क्या करना पड़ेगा, इधर लिखना पड़ेगा। के इक्विलिब्रिया क्या हो जाएगा, C H three C H O into O H minus, ये किसके बराबर हो जाएगा, सी राइट नाउ, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ये आ जाएगा, ठीक है, ये कंसंट्रेशन आ गया ये। अब हमको पता है कि के इक्विलिब्रिया की वैल्यू है, हमको इसको रिप्लेस करेगा क्योंकि ये इक्विलिब्रियम से आ रहा है, राइट, तो हम उसको उससे उस डेटा से रिप्लेस कर देंगे। तो जब रिप्लेस करेंगे तो आपके पास रेट ऑफ रिएक्शन जो आएगी क्या आएगी, के इंटू के इक्विलिब्रिया, इसको हम क्या लिख देंगे, के डैश लिख देंगे, राइट। एक नया कांस्टेंट जनरेट हो जाएगा जिसको हम क्या बोलते हैं, के डैश। अब हमने करना क्या है, ये, ये किसके बराबर है, इसके, तो यानी इसके प्लेस पे हम ये पुट कर देंगे। हमारे पास तो ये C S three C H O पहले से था, ध्यान से देखिए सब लोग, C S three C H O पहले से था। अब इसके प्लेस पे हम क्या पुट करेंगे, ये चीज फिर से लिखिए यहाँ पे C S three C H O और यहाँ पे क्या आ जाएगा, ओ एच माइनस। अब आप देख पा रहे हैं यहाँ पे C S three C H O C S three C H दो बार, यानी एक ऑर्डर यहाँ पे, एक ऑर्डर यहाँ पे, एक ऑर्डर यहाँ पे। तो अगर सबका समेशन करोगे तो ऑर्डर आपका कितना आ जाएगा, आपको पता चल गया होगा ऑर्डर कितना आएगा इसका, थ्री। क्या आ जाएगा आपका ऑर्डर, थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो जनरल क्लास में अगर बात करें तो जो ALDOL CONDENSASTION या एल्डोल रिएक्शंस होती हैं वो हमेशा थर्ड ऑर्डर को फॉलो करते हैं। अगर हम डाइल्यूट सोल्यूशन बहुत ज्यादा मिलाते हैं, बहुत ज्यादा डाइल्यूशन कर देते हैं, एक्स्ट्रा डाइल्यूशन कर देते हैं, तो जो रिएक्शन होती है यही आरडीएस बन जाती है आपकी, यही आरडीएस बन जाएगी आपकी, ठीक है। नीचे वाला स्टेप नहीं, यही आपका आरडीएस की तरह प्लेटफॉर्म स्टार्ट करेगी। क्यों? क्योंकि आपने बेस बहुत ज्यादा डाइल्यूट किया, बहुत ज्यादा पानी मिला दिया, तो रिएक्शन यहीं पे टर्मिनेट होती है, यही आपका आरडीएस हो जाएगा। तो ये बात आप हमेशा याद रखिए। जब हम ये पॉइंट हम बता देते हैं, बता दे रहे हैं आपको, अगर वेरी डाइल्यूट सोल्यूशन हो जाए, बहुत ज्यादा डाइल्यूशन कर दिया आपने, टेन परसेंट से भी कम कर दिया, टेन परसेंट जितना अगर आपने डाइल्यूशन किया तो होगा क्या, ऑर्डर जो हो जाएगा वो, वो हो जाएगा आपका ऑर्डर टू। ये बात आप हमेशा याद रखिए। जब ज्यादा डाइल्यूशन हो जाता है, टेन परसेंट से भी कम अगर कंसंट्रेशन आपका एनओएच का होता है, तो डाइल्यूशन होने की वजह से ऑर्डर क्या हो जाएगा, टू, तभी आपकी आरडीएस बन जाती है। ये बात आप हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। और दूसरी सबसे खास बात कि ये जो एल्डोल प्रोडक्ट होते हैं पांच से दस डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टेबल होते हैं, ठीक है, फाइव टू टेन डिग्री सेंटीग्रेड पे स्टेबल होंगे, राइट, इससे कम पे स्टेबल नहीं होंगे। अगर आपने हायर टेम्परेचर किया ना तो एलिमिनेशन हो जाता है, और एलिमिनेशन तो कई तरह की होती है, तो उसमें जो एलिमिनेशन होता है वो इवन सीबी मैकेनिज्म को फॉलो करता है। ये रिएक्शन जो है एलिमिनेशन को रिएक्शन को फॉलो करेगा, but even CB elimination of conjugate base को फॉलो करने वाला है। तो ये आपको बहुत जरूरी है, बहुत डिटेल में याद रखने की जरूरत है, ठीक है। तो ये बात आप हमेशा याद रखिएगा कि ये कैसे रिएक्शन परफॉर्म होती है। तो हम चलिए अगले मैकेनिज्म बात कर ले। अगर हम इवन सीबी कराते हैं तो हम यहाँ पे डेटाबेस आपको बता दें कैसे इवन सीबी, हम ये डेटा आप नोट कर लीजिएगा कॉपी जिन लोगों ने किया है, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पे, अ, इसको मिटा देते हैं, इसको रब कर देते हैं, you will see right now, order order आपको पता चल गया। हम इस मैकेनिज्म को करें इवन सीबी के थ्रू कैसे निकलता है, तो अगर हम यहाँ पे मैकेनिज्म की बात करें एलिमिनेशन रिएक्शन की, इसी में एलिमिनेशन की बात करते हैं, ठीक है, एलिमिनेशन।
अगर हम यहाँ एलिमिनेशन की बात करें तो होता क्या, आप यहाँ पे देखिए जरा ध्यान से, सी एच थ्री, यहाँ पे सी है, यहाँ पे ओ एच है, यहाँ पे एच है, ये एच लगा हुआ है, यहाँ पे एल्डिहाइड ग्रुप है। इसके ग्रुप, इसके बगल वाले कार्बन को अल्फा, इसको हम बोलते हैं beta, alpha beta aldehyde aldol product आपका बना है, ठीक है। एलिमिनेशन में क्या होता है, हमारे पास जो OH होता है ना, OH बेस, वो क्या करता है, यहाँ से H को निकाल लेता है, तो यहाँ पे कॉन्जुगेट बेस बन जाता है माइनस चार्ज करके। अगर आप यहाँ से H निकालोगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, माइनस चार्ज आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे माइनस चार्ज। अब ये माइनस चार्ज क्या होता है, OH की तरफ ऐसे घूमेगा और जस्ट लाइक दिस वन और दिस वन, इसमें से, इसमें से जो भी बेटर लिविंग ग्रुप की टेंडेंसी है उससे अच्छा है कि OH को निकाला जाए, तो ये OH यहाँ से यहाँ से बाहर निकल जाएगा, तो इन दोनों के बीच में क्या आ जाएगा, डबल बॉन्ड। मैंने क्या किया, अल्फा कार्बन का जो H था, प्रोटॉन क्या करेगा, एसिडिक एच निकालता है, ये एच बहुत ज्यादा एसिडिक है, इधर से भी माइनस आई लगे हुए, इधर से भी इलेक्ट्रॉन विड्रॉ करने वाले ग्रुप लगे हुए हैं, तो इलेक्ट्रॉन को खींच रहे होंगे, तो ये एच काफी ज्यादा एसिडिक हो जाएगा, वो एच निकल जाएगा, तो यहाँ पे कैसा चार्ज बचेगा, माइनस चार्ज बचेगा, राइट। तो माइनस चार्ज क्या करेगा, घूमेगा, एलिमिनेशन कराएगा ना, एलिमिनेशन रिएक्शन आपको पता है, तो ये अंदर की तरफ घूमेगा, OH को बहुत आसानी से रिमूव कर देगा, यानी यहाँ से क्या निकल जाएगा, वाटर। तो हुआ क्या, ये कॉन्जुगेट बेस, अब देखो यहाँ पे एलिमिनेशन हो रहा है लेकिन कॉन्जुगेट बेस, यानी किया गया बेस ने पहले एच को प्रोटोन डीप्रोटोनेट कर लिया, यानी प्रोटॉन को निकाल लिया, तो यहाँ कॉन्जुगेट बेस बन गया। एच निकलने के बाद जो बनता है वो कॉन्जुगेट बेस बनता है, जिनको एच मिलता है वो कॉन्जुगेट एसिड होते हैं, राइट। तो हमने यहाँ कॉन्जुगेट बेस बना लिया, एलिमिनेशन होने वाला है क्योंकि कोई जाने वाला है तभी तो एलिमिनेशन बोलते हैं उसको, तो ये जाएगा तो क्या हो जाएगा, आप देखिए यहाँ पे C S three C double bond C और यहाँ पे क्या लग जाएगा आपका एल्डिहाइड। इसको alpha beta unsaturated aldehyde product बोलते हैं, एल्डोल बोलते हैं, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड, ठीक है, एल्डोल, ठीक है। तो ALDOL CONDENSASTION, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा, कंडेंसेशन हो गया, आप यहाँ पे एच लगा लीजिएगा, बैलेंस पूरे कर लीजिएगा, ये हो गया आपका अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं ई वन सीबी मैकेनिज्म के थ्रू हमें प्रोडक्ट मिलता है। बहुत ही बेसिक फंडामेंटल, यहाँ से जानने डिटेल में सारे क्वेश्चंस पूछे गए हैं। हमने किया गया एलिमिनेशन, मैंने आपको बताया कि यहाँ पे ई वन सीबी के थ्रू ही एलिमिनेशन पॉसिबल होता है। अगर हम नॉर्मल डाइल्यूशन का काम करते हैं, चालीस से पचास परसेंट डाइल्यूट करते हैं, तो आपका ऑर्डर जो आपका आता है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे ऑर्डर आपका क्या आता है, तीन आता है। लेकिन हम बहुत ज्यादा दस परसेंट से भी नीचे डाइल्यूशन कर देते हैं तो पहला हमारा आरडीएस स्टेप हो जाता है और उसी के थ्रू हमारा रेट डिसाइड हो जाता है, इसलिए ऑर्डर उस केस में क्या आता है, टू आता है। अब ये जो प्रोडक्ट बनता है आपका पांच से दस डिग्री सेंटीग्रेड तक ही स्टेबल होता है। अगर आप हायर टेम्परेचर पर जाते हैं तो एलिमिनेशन हो जाता है, और एलिमिनेशन हमेशा ई वन सीबी के थ्रू होता है। तो ये बात आपको पता होना चाहिए। ई वन सीबी कैसे काम करता है इस तरह से, और यहाँ पे जो आपका प्रोडक्ट बनता है वो अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड के फॉर्म में बनता है। तो ये बेसिक ALDOL CONDENSASTION था, और ये ALDOL CONDENSASTION को हम सेल्फ एल्डोल बोलते हैं, राइट। हमारे पास जब एल्डिहाइड ग्रुप सेम टाइप के हों, सेम टाइप के आप एल्डिहाइड आप इस्तेमाल कर रहे हो, यहाँ पे देखिए आप सिमेट्रिक, जो इसके आपने मोल्स इस्तेमाल किए ना, दो मोल्स, वो भी सेम लिए हैं। जो भी आप इसके मोल्स इस्तेमाल कर रहे हो वो दोनों मोल्स क्या है, सेम है, ठीक है। जब सेम टाइप के एल्डिहाइड ग्रुप्स आपस में रिएक्शन करते हैं, हम क्या किए, यहाँ भी एल्डिहाइड सेम था, नीचे भी आपकी रिएक्शन एल्डिहाइड में इनोलेट से जो बना है वो भी सेम था। अगर दोनों कंपोनेंट सेम हो जाते हैं तो उसको हम सेल्फ एल्डोल बोलते हैं, राइट। क्या बोलते हैं, सेल्फ एल्डोल। इसका एक दूसरा भी फॉर्म होता है क्रॉस एल्डोल, राइट। तो क्रॉस एल्डोल कैसे होता है, क्रॉस एल्डोल सर तब होता है जब हमारे एल्डिहाइड ग्रुप्स क्या होते हैं, डिफरेंट हो जाते हैं। जब हमारे दो एल्डिहाइड डिफरेंट डिफरेंट सब्स्टिट्यूएंट से अटैच होते हैं तो वहां पे क्या हो जाता है, क्रॉस एल्डोल। चलिए उसकी बात कर लेते हैं, क्रॉस एल्डोल। बाकी सारी चीजें ऐसे ही परफॉर्म होंगी, क्रॉस एल्डोल भी रिएक्शन वैसे ही होता है। चलिए हम बात करते हैं किस तरह से परफॉर्मेंस होती है, राइट। तो चलिए हम क्रॉस एल्डोल की बात कर लेते हैं, ठीक है। तो वन बाय वन हम सब सीखते चलेंगे कि क्रॉस एल्डोल क्या होता है। चलिए हम बात कर लेते हैं क्रॉस एल्डोल की, ठीक है।
ओके, रब कर दिया हमने। चलिए अब बात कर लेते हैं क्रॉस एल्डोल की। कैसे क्रॉस एल्डोल होता है, you will see right now. Cross aldol, cross aldol reactions, ठीक है। अब देखिए हमने क्या बताया कि अगर हम क्रॉस एल्डोल, क्रॉस एल्डोल का मतलब होता है हमने क्या किया, दो डिफरेंट एल्डिहाइड लिए, C S C C H O और हमने लिया क्या S C H O, right. हमने क्या किया इसमें आपने बताया है कि हम डाइल्यूट एन के साथ रिएक्शन कराते हैं, ठीक है। एन आप इस्तेमाल कर सकते हैं, बेस की तरह इस्तेमाल कर सकते हैं, डाइल्यूट एन की तरह इस्तेमाल करते हैं, राइट। हम क्या करेंगे, डाइल्यूट एन क्या करता है, रिएक्शन करता है, यहाँ पे रिएक्शन होगी तो प्रोडक्ट हमारा जो आने वाला है आपको पता है कैसे लाता है प्रोडक्ट, यहाँ पे आ जाएगा ये, ठीक है। और दूसरा एलिमेंट आपके पास ये है और यहाँ पे आ जाएगा आपका दिस वन, दिस वन, ठीक है। हम मैकेनिज्म के थ्रू बात कर लेते हैं कैसे होता होगा। एक्चुअली होता कुछ नहीं है, आपने यहाँ पे जानते हैं स्टेप वन में क्या होगा, ठीक है। हम बता दें आपको कि यहाँ पे ये जो काम होने वाला है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे जो एल्डिहाइड ग्रुप है वो बेस के प्रेजेंट में आपके पास क्या होगा, ओ एच माइनस प्रोटोनेशन हो जाएगा, यहाँ पे एच निकल जाएगा, तो यहाँ पे इनोलेट का फॉर्मेशन हो जाएगा। You will see right now, एकदम सेम वैसे ही मैकेनिज्म हो जाएगा। ये रिजोनेट करेगा इसके साथ, तो ये क्या करेगा, रेजोनेंस यानी कैनोनिकल स्ट्रक्चर बनाएगा, है ना, सबको पता है। ओ के ऊपर माइनस आएगा, यहाँ पे एच आ जाएगा, राइट। एनुलेट बन के तैयार हो गया आपका, बहुत सिंपल सा है, जैसे मैंने इससे पहले बनाया था, एनुलेट बन के आपका तैयार हो गया, राइट। अब ये अगले रिएजेंट क्या करेगा, फॉर्मल्डिहाइड को रिएक्शन करेगा। सर आपने फॉर्मल्डिहाइड में बेस का इस्तेमाल क्यों नहीं किया? हमने बताया है कि जो एल्डोल रिएक्शंस होती हैं, एल्डिहाइड के बगल में एक अल्फा कार्बन का होना जरूरी है। क्या इसके पास आप अल्फा कार्बन देख पा रहे हो? इसमें केवल एल्डिहाइड ग्रुप का ही कार्बन है, अल्फा कार्बन तो एच है, अल्फा कार्बन ही नहीं है, तो एच की तो संभावना खत्म हो गई, एच तो हमारे पास है ही नहीं। तो सर बेसिकली अब हमको इसी के पास जाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि इसके साथ अल्फा कार्बन है और उसमें एक एच भी है, है तो तीन, लेकिन हमको एक एच चाहिए, हमको दिखाई दे रहा है सर एक एच मिल गया। अब इसका रिएक्शन हम फॉर्मल्डिहाइड से कराएंगे, स्टेप टू, राइट। क्या हो जाएगा स्टेप टू में, जरा ध्यान से देखिए हमने क्या किया है यहाँ पे, यहाँ पे कुछ इस तरह से किया है, ये ऐसे कुछ बना के रखा है, सॉरी यहाँ पे ऐसे बना के रखा है, और यहाँ पे हम फॉर्मल्डिहाइड लिख के रखे हैं ऐसे, ठीक है। तो व्हाट्स गोइंग ऑन, ये ऐसे घूमेगा, ये वाला बॉन्ड इसको अटैक करेगा और ये यहाँ पे रिट्रेस हो जाएगा। तो चलो देखिए क्या बनने वाला है यहाँ पे, विल सी राइट नाउ. यहाँ पे हम बता दें आपको ये वाला बॉन्ड टूट जाएगा, तो ये यहाँ पे ओ के ऊपर डबल बॉन्ड आ गया, यहाँ पे ये डबल बॉन्ड टूटेगा तो ये आ जाएगा इस तरह से। एक सेकंड मैं आपको इसको रिट्रेस करके दिखाता हूँ इस तरह से बना के। देखिए ये वाला ओ ऐसे घूमेगा अंदर की तरफ, राइट, ये एच ऐसे घूमेगा तो क्या हो जाएगा यहाँ पे देखिए सी एच यहाँ पे है और यहाँ पे आपका आ जाएगा डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, यहाँ पे एच आ जाएगा, इससे ये वाला मॉलिक्यूल जुड़ेगा, इसके ऊपर ओ के ऊपर माइनस है, ओ के ऊपर माइनस लगा दीजिए, इस कार्बन से दो एच कनेक्ट है, इस कार्बन से दो एच कनेक्ट है, राइट। अब ये वैलेंसी आपकी पूरी हो गई। हमको पता है कि सिस्टम में पानी निकल रहा था, everybody is note right now कि सिस्टम में क्या निकल रहा था, पानी निकल रहा था। तो क्या हो जाएगा जरा देखिए यहाँ पे, तो सिस्टम में जब पानी निकल रहा था तो पानी, वाटर का मॉलिक्यूल, यहाँ पे वाटर है, ठीक है, तो ये प्रोटोनेट हो जाएगा, यहाँ पे प्रोटॉन डोनेट हो जाएगा, ये ऐसे डिट्रेस हो जाएगा, तो यहाँ से OH माइनस तो बाहर चला जाएगा, लेकिन ये फिर से प्रोडक्ट बना देगा आपका क्या, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सी एच थ्री, ठीक है, यहाँ पे आपका पास आ जाएगा एल्डिहाइड, ये जो लगा था, नीचे आइए जरा, नीचे आएंगे देखेंगे तो आपके पास यहाँ OH मिलेगा, यहाँ पे आपके पास H मिलेगा, यहाँ पे आपके पास H मिलेगा, तो एलिमिनेशन हो जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे मैंने प्रोडक्ट थोड़ा गलत लिखा हुआ है सी एच थ्री, यही प्रोडक्ट मैं वहाँ पे लिख देता हूँ। आपके लिए फॉर्मल्डिहाइड जब इस्तेमाल करेंगे तो आपका ये बनेगा, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या बनने वाला है, सी एच, यहाँ पे मैंने एल्डिहाइड लगा दिया एक ग्रुप, यहाँ पे कार्बन, यहाँ पे OH, यहाँ पे H, यहाँ पे H, दो डिफरेंट टाइप के कंपोनेंट है। एलिमिनेशन आप कर सकते हो, आपके ऊपर है, आप हीट कर देना, एलिमिनेट हो जाएगा रिएक्शन, ठीक है। एलिमिनेशन कैसे होगी, ये इसके रिस्पेक्ट में अल्फा है और ये क्या है, बीटा है, तो ऐसे घूमेगा, OH यहाँ से बाहर निकल जाएगा, अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड फिर से प्रोडक्ट आ जाएगा, एल्डोल का प्रोडक्ट आ जाएगा, कंडेंसेशन। तो बहुत बेसिक से एग्जांपल से, बहुत सिंपल सा सेम मैकेनिज्म फॉलो कर रहा है क्रॉस एल्डोल भी, राइट। फॉर्मल्डिहाइड एस्टल्डिहाइड था, इसके फॉर्मल्डिहाइड के साथ डाइल्यूट NaOH पे रिएक्शन करते हैं हम, तो हमारे पास प्रोडक्ट कुछ ऐसा आता है। यहाँ पे आप H लगा लीजिएगा, यहाँ पे, यहाँ पे, बाद में आप एलिमिनेशन भी करा सकते हो आप, ठीक है, alpha and this one beta, right. तो हम यहाँ पे स्टेप वही सेम फॉलो करेंगे जैसे हम करते हैं, राइट। तो इस तरह से रिएक्शन मैकेनिज्म को फॉलो करेंगे, हमारा प्रोडक्ट आपका ऑब्टेंड हो जाएगा। अब वहाँ पे क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एलिमिनेशन 5 टू 10 डिग्री सेंटीग्रेड पे प्रोडक्ट स्टेबल होते हैं, उसके हायर टेम्परेचर पे क्या हो जाएंगे, एलिमिनेशन टेक्स प्लेस कर जाएगा इवन सीबी के थ्रू, जैसे मैंने ALDOL CONDENSASTION में बताया था। ये क्रॉस एल्डोल है क्योंकि दो डिफरेंट टाइप के आप एल्डिहाइड इस्तेमाल कर रहे हो, यहाँ पे एक फॉर्मल्डिहाइड है और एक एस्टल्डिहाइड है, राइट। तो जब दो डिफरेंट टाइप के आप एल्डिहाइड इस्तेमाल करते हो तो उसको क्या बोलते हैं हम, क्रॉस एल्डोल बोलते हैं। रिएक्शन हमेशा डाइल्यूट NaOH के साथ ही होगी, ऑर्डर आपका सेम रहेगा, ठीक है। अब चलिए बात कर लेते हैं, एक दूसरी सी रिएक्शन आती है, इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION क्या होता है। इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION हो जाता है। इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION में क्या होता है, साइक्लाइजेशन होता है, रिंग का फॉर्मेशन हो जाता है। चलिए हम डिस्कस कर लेते हैं इंटरमॉलिक्यूलर, ठीक है। तो हम उसकी भी बात कर लेते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल क्या होता है, ठीक है। चलिए देखते हैं इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल क्या होता है। हम इसको रब कर दे रहे हैं। तो इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल में क्या होता है, साइक्लाइजेशन होता है, एक ही मॉलिक्यूल आपका होगा, उसी में रिएक्शन परफॉर्मेंस होगी, ठीक है। एक ही मॉलिक्यूल के अंदर क्या होती है, रिएक्शंस हो जाती हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं इंटरमॉलिक्यूलर, ठीक है, इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं, अब हम पढ़ने वाले हैं इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल रिएक्शंस। तो उसके बारे में डिस्कस करते हैं कि इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION कैसे होती है। तो हम जानते हैं कि साइक्लाइजेशन होता है, इंटरमॉलिक्यूलर एल्डोल में रिएक्शन में साइक्लाइजेशन होता है। तो कैसे होता है, तो जरिए चला चलिए जरा हम देख लेते हैं एक रिएक्शन के थ्रू कैसे होता है। तो आप रिएक्शन के थ्रू आसानी से समझ जाएंगे हम क्या बोलने वाले हैं। C H three C O C H two C H two C H two one two three four five, ये कुछ ऐसा लिखा हुआ है, राइट। हमने क्या किया, डाइल्यूट NaOH का इस्तेमाल किया गया, ठीक है, हमने डाइल्यूट NaOH का इस्तेमाल किया, राइट। तो डाइल्यूट NaOH का क्या काम है कि एसिडिक H को निकालना। हम कार्बोनेट वाले H तो नहीं, एसिडिक H को जरूर निकालेंगे। तो हमारे पास दो पोजीशन है सर, या तो यहां से निकाल लें या तो यहां से निकाल लें। आप फ्रीडम है आपके पास, फ्रीडम है, लिबर्टी, आप कहीं से निकाल लो। हमने क्या किया, यहां से H को निकाला, You see right now हमने क्या किया, यहाँ से एक एच निकाला, यहाँ पे आ गया माइनस चार्ज। हम बेसिक फंडामेंटल्स हैं। अब ये न्यूक्लियोफिलिक सेंटर आपको यहाँ दिखाई देगा, यहाँ पे आप क्या करोगे अटैक, और ये होगा चार्ज ऊपर, ठीक है। यहाँ पे जैसे ही आप एच निकालोगे, क्योंकि बेस का नेचर है कि एच एच निकालना, तो उसने क्या किया पता है, उसने क्या किया, यहाँ से एच निकाला और उसने उठा के यहाँ पे अटैक कर दिया, ओ के ऊपर क्या आ गया, माइनस चार्ज आ गया, राइट। जब ओ के ऊपर माइनस आ गया, डायल्यूट एनओएच का आप इस्तेमाल किया आपने, ओ के ऊपर माइनस चार्ज आया, राइट। तो अब होगा क्या, अब हम इसको कंबाइन करेंगे क्योंकि साइक्लाइजेशन होना है, साइकिल बनने वाली, रिंग बनने वाला है, राइट। तो हम क्या करेंगे, इंटरमॉलिक्यूलर, यानी एक ही एलिमेंट्स में आपकी रिएक्शन हो रही है डायल्यूट एनओएच के साथ। तो होता क्या है, जरा हम इस कंपाउंड को लिखना स्टार्ट करें तो होगा क्या, यहाँ पे देखिए, अगर आप नहीं कर पा रहे तो आप नंबरिंग कर लो, one number, two, three, four, five, six, seven. तो हम नंबरिंग कर लेते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पे एक नंबर का कार्बन लिख दिया, यहाँ पे हम मान लो इसे रिंग बना दे रहे हैं, सी राइट now इस कार्बन को इस कार्बन से अटैच किया गया। पहले हम ऐसे रिंग बना लें, कितने कि, कितने मेंबर की रिंग बनी पहले काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः, यानी सिक्स मेंबर आप बना लो, ठीक है। एक नंबर कहाँ पे है हमारा, एक नंबर यहाँ पे ऊपर, उसके दूसरे नंबर पे क्या लगा हुआ है, you will see right now carbonyl group लगे हुए हैं, ठीक है, हम कार्बोनिल ग्रुप लगा दिया, ठीक है। उसके बाद तीन चार पाँच, थ्री फोर फाइव, उसके साथ कार्बन पे यहाँ पे ओ के ऊपर क्या लगा हुआ है, माइनस, यानी सिक्स नंबर कार्बन पे आपके पास क्या है, माइनस है। और उसके अगले वाले कार्बन पे क्या लगा हुआ है, मिथाइल ग्रुप, यानी जिससे ये अटैच होगा, ये जिससे अटैच होगा उसी कार्बन पे एक मिथाइल और लगा हुआ है। देखिए यहाँ पे उसी कार्बन पे क्या लगा, एक मिथाइल लगा, मैंने लगा दिया, आपको पता चल गया। यहाँ पे एक नंबर था, यहाँ दो नंबर, तीन नंबर, चार, पाँच, छः और ये सात नंबर, ठीक है, सेवन नंबर का कार्बन आपको बाहर आ गया। आप कभी भी इस तरह के जब साइकिलाइजेशन होते है बड़ी प्रॉब्लम होती है लोगों को, क्या होता है, आप नंबरिंग कर लिया करो तो आपको बहुत आसान हो जाएगा चीज़ें लिखना। अब हमारे पास क्या था, पानी, तो हम यहाँ पे क्या कर देंगे, पानी का एडिशन हो जाएगा, प्रोटॉन हो जाएगा, प्रोटॉन ऐड हो जाएगा, ये प्रोटॉन को अपस्टेक कर लेगा यहाँ से, तो क्या आ जाएगा, देखिए जरा ध्यान से, यहाँ पे ये आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे, यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ आएगा, और यहाँ पे क्या हो रहा है, ये वाली सी राइट नाउ, यहाँ पे ऐसा, और यहाँ पे ओ, यहाँ पे एच। अब आपको पता है elimination will be takes place, यहाँ पे भी अल्फा कार्बन है, यहाँ पे भी अल्फा कार्बन है, यहाँ पे भी अल्फा कार्बन है, तो अल्फा कार्बन वहां से निकालेंगे जहां पे स्टेबिलिटी सबसे ज्यादा होती है, ठीक है। तो अल्फा कार्बन पे जहां सबसे ज्यादा स्टेबिलिटी होती है हम वहीं से एच निकालेंगे, राइट। तो एच हमारे निकालने की टेंडेंसी डिपेंड करती है अल्फा कार्बन पे एच से या फिर उसके रिजोनेटिंग स्ट्रक्चर से, यानी रिजोनेंस से। तो अगर हम यहाँ से निकालते हैं, अगर यहाँ से निकालेंगे यहाँ, तो हमारा वीडियो पड़ा हुआ है अल्फा कार्बन पे एच, हमने बताया स्टेबिलिटी ऑफ डबल बॉन्ड, तो आप जाकर के यूट्यूब पे वेक्टर के चैनल पे देख सकते हैं। तो हम यहाँ डायरेक्टली बताएंगे कि हम यहाँ जो एच निकालने वाले हो यहाँ से निकालने वाले। रीजन बिहाइंड दैट कि अगर यहाँ से एच निकलेगा तो पूरा साइकिल यहाँ से यहाँ तक क्या करेगा, रेजोनेंस में आ जाएगा, ठीक है। रेजोनेंस स्ट्रक्चर ज़्यादा स्टेबल होते हैं। तो हमने क्या किया, यहाँ पे एलिमिनेशन कराएंगे और यहाँ पे हम क्या लगा देंगे, डबल बॉन्ड। तो कैसे हो जाएगा, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, यहाँ पे बता रहा हूँ आपको, ये आ जाएगा, यहाँ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका मिथाइल आ जाएगा, राइट। इस तरह से आपका प्रोडक्ट बनके तैयार हो जाएगा। तो ये है एक इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन, राइट। ये आपकी क्या है, इंटरमॉलिक्यूलर रिएक्शन हो जाएगी। ये आपकी क्या हो जाएगी, इंटरमॉलिक्यूलर रिएक्शंस परफॉर्म होगी ये इस तरह से, ठीक है। हमने फिर से बता देना है आपको, यहाँ पे एक मैंने एक साइक्लिक चेन ली और यहाँ पे जो है फाइव या सिक्स मेंबर का रिंग बनना चाहिए, ठीक है। हमेशा ऐसा साइक्लाइजेशन करिए, ऐसा रिएक्शन कराइए कि फाइव टू सिक्स मेंबर ही काफी ज्यादा स्टेबल होते हैं एल्डोल में। ये बात आपको हमेशा याद रखनी चाहिए, इससे छोटे नहीं, राइट। तो हम फाइव टू सिक्स नंबर वाले रिंग को लेंगे और इस तरह से रिएक्शन कराएंगे डायल्यूट एनओएच के साथ में, बेस के साथ में। तो बेस क्या करेगा, हमें पता है कि ऐसा एच निकालता है, एच डी निकालेगा, तो यहाँ से ओ के ऊपर माइनस कार्बन निकलेगा, ये इस पर अटैक करके ओ के ऊपर क्या ला जाएगा, माइनस ला देगा, राइट।
न्यूक्लियोफिलिक अटैक हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका प्रोडक्ट बन गया। ये लिखने में थोड़ा तकलीफ होती है, मैंने नंबरिंग करके आपको बता दिया कि किस तरह से नंबरिंग करके जोड़ते हैं। वन नंबर मैंने किसको दिया, इसको, और इसी सारे कंपाउंड को क्या करें, एक दूसरे से कनेक्ट कर दिया। बाद में इसका क्या करेंगे हम, elimination. Elimination will be takes place by E one C B, है ना, ई वन सी बी से एलिमिनेशन हो जाएगा कॉन्जुगेट बेस के थ्रू। हमने क्या किया, एलिमिनेशन कर दिया। एलिमिनेशन में सर प्रॉब्लम आ गई कि डबल बॉन्ड लगाएंगे कहाँ, हमारे पास अल्फा कार्बन बहुत सारे हैं, एक दो तीन तीन है। तो मैंने बताया था डबल बॉन्ड लगाने के बाद जहां रेजोनेंस बने या ज्यादा number of hyper conjugating structure बनते हैं वो स्टेबल को ले जाएंगे, कंपाउंड को स्टेबिलिटी को बढ़ाएंगे। तो हम क्या करेंगे, हम डबल बॉन्ड अंदर की तरफ लगाएंगे। हमने बता रखा है इस कॉन्सेप्ट को, डबल बॉन्ड बनने के बाद जहां स्टेबिलिटी ज्यादा होती है, ये रेजोनेंस भी है और हाइपर कॉन्जुगेट भी कर रहा है बगल वाले एलिमेंट के साथ, यहाँ पे देख पा रहे हैं आप, ठीक है। तो ये काफी ज्यादा स्टेबल है। तो this will be reaction is known as a intermolecular aldol condensation, right. तो इसको हम इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION बोलते हैं, इंटरमॉलिक्यूलर ALDOL CONDENSASTION। तो एक और एल्डोल होता है जिसको हम बताते हैं रेट्रो एल्डोल। तो हम जरा उसकी बात कर लेते हैं, रेट्रो एल्डोल कैसे परफॉर्मेंस होता है, रेट्रो एल्डोल के बारे में भी बात करना है। तो चलिए हम बात कर लेते हैं रेट्रो एल्डोल क्या होता है, ठीक है। विपुल, जो मैं रब करता हूं ये कट सकता है क्या? ठीक है,
पर बीच में आप बोलना नहीं चाहिए।
हाँ वो हम पूरा काट लेंगे, हम जब स्टार्ट करेंगे ना हमें पता है आप कैसे काट करते हो, ठीक है। जी हाँ, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि रेट्रो एल्डोल की हम बात करने वाले हैं, रेट्रो एल्डोल रिएक्शंस क्या होती हैं हम आपको बता दें। जितनी एल्डोल रिएक्शन हो रही थी वो डाइल्यूट एनओएच की प्रेजेंस में हो रही थी। अगर हम डाइल्यूट के जहां कंसंट्रेट एनओएच इस्तेमाल करें तो क्या हो जाता है, अगर हम एल्डोल प्रोडक्ट में, एल्डोल प्रोडक्ट के बाद हम कंसंट्रेट एनओएच इस्तेमाल करते हैं तो क्या होता है, तो रिवर्स रिएक्शन चलने लगती है। रिएक्शन आगे जाने के बजाय पीछे जो आपके रिएक्टेंट्स थे वो बनने लगते हैं। जो आपने एल्डोल में रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बना रहे थे, हम रेट्रो एल्डोल में क्या होते हैं, प्रोडक्ट से आपके क्या बनाने लगते हैं, रिएक्टेंट बनाने लगते हैं। चलिए हम बात कर लेते हैं क्वेश्चन के साथ। अगर हम बात कर लें, कोई हम एल्डोल का प्रोडक्ट यूज कर लेते हैं, हम मान लीजिए हमने एल्डोल का प्रोडक्ट अपने ये पास था, हमारे पास, हमारे पास एक एल्डोल का प्रोडक्ट था जो ये था। हमने क्या किया, कंसंट्रेट एनओएच इस्तेमाल किया, कंसंट्रेटेड एनओएच यानी कंसंट्रेटेड बेस इस्तेमाल किया ओएच। तो बेस का काम है एसिडिक एच को रिमूव करना। तो हमारे पास हेटेरो एटम का एच बहुत ज्यादा क्या है, एसिडिक है, होता भी है, तो ये रिमूव होगा यहां से। तो जब रिमूव होगा तो क्या होगा, C S three C O के ऊपर माइनस, यहां पे क्या आ जाएगा एच, और यहां पे क्या आ जाएगा सी एच टू, और यहां पे क्या आ जाएगा C double O H. Reaction backward नहीं जाएगी, राइट, रिएक्शन बैकवर्ड नहीं जा सकती। रीजन बिहाइंड दैट कि आपने जो यहाँ पे एसिड इस्तेमाल, सॉरी, जो यहाँ पे बेस आपने इस्तेमाल किया हाईली कंसंट्रेटेड है, हाईली कंसंट्रेटेड है तो रिएक्शन हमेशा फॉरवर्ड को टेक्स प्लेस करेगी, हमेशा आगे जाएगी, पीछे जाने का चांस ही खत्म हो गया क्योंकि आपने हाईली कंसंट्रेटेड एनओएच बेस इस्तेमाल किया गया है। तो ये रिएक्शन कहां जाएगी, हमेशा आगे की तरफ जाएगी। तो अब इसी में जो होने वाला होगा, ये अगर रिजोनेट किया, ये अगर घुमा तो ये बेटर लिविंग ग्रुप की तरह ट्रीट करेगा, ये पूरा एलिमेंट, पूरा पूरा सेगमेंट बेटर लिविंग ग्रुप हो जाएगा। और जैसे ये घूमेगा यहाँ से रिमूव हो जाएगा। तो जरा जब रिमूव हो जाएगा जरा देखिए क्या बनता होगा, हम बता दें आपको, ये, ये बनाएगा C S three C O O H, और दूसरा जो कंपोनेंट बनेगा वो बनेगा C H two minus C O O H.
हमको पता है हमारे पास पानी है थोड़ा सा, तो पानी यहाँ पे क्या लगा देगा, प्रोटॉन लगा देगा। तो आप यहाँ पे देखिए हम क्या करेंगे, वाटर जैसे इसको डालेंगे इसके ऊपर, यहाँ पे क्या हो जाएगा, प्रोटॉन अटैच हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या बनेगा, आपको देख पा रहे हैं यहाँ पे C H three C double bond O H और दूसरा क्या बनेगा C H three C O O H, यानी दोनों एलिमेंट वापस रिएक्शन आ गई, यानी कि रिएक्शन रिवर्स हो जाती है। यानी अगर हम कंसंट्रेट एनओएच का इस्तेमाल करते हैं रिएक्शन में रेट्रो एल्डोल में, तो रिएक्शन क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। हाईली कंसंट्रेट होने की वजह से जो एल्डोल प्रोडक्ट का प्रोटॉन होता है डीप्रोटोनेशन हो जाता है, जो हाईली एसिडिक एच होता है वो रिमूव होता है, और जो हेटेरो एटम्स होते हैं, जो इलेक्ट्रोनेगेटिव कंटेन करने वाले एटम होते हैं, वहीं से एच रिमूव होगा। तो हमने क्या किया, यहां से एच को रिमूव कर दिया। जब रिमूव करेंगे तो ओ के ऊपर कैसा चार्ज आएगा, minus. This will resonate under under conditions, different type of condition, you will temperature, pressure and right now. अगर हम ओ के ऊपर माइनस है तो ये रिजोनेट करेगा अंदर की तरफ, और जैसे रिजोनेट करेगा किसी एक को जाना पड़ेगा, तो अलविदा करने वाले कौन से कंपाउंड है, जो बेटर लिविंग ग्रुप की तरह ट्रीट करेंगे। This one is better leaving group, ये तो वीक है, ये यहीं पे दिखाई दे रहा है, ये बेटर लिविंग ग्रुप की तरह ट्रीट हो जाएगा, तो वहां से रिमूव हो जाएगा। तो हमारे पास एक एसिटल्डिहाइड आ गया। हमको पता है सेल्फ एल्डोल में हम दो मोल इस्तेमाल करते थे, एक्चुअली एल्डोल में हमेशा दो मोल ही इस्तेमाल करते हैं, भले अलग अलग एल्डिहाइड आप इस्तेमाल करते हो, सेम टाइप के एल्डिहाइड इस्तेमाल करते हो, इंट्रामोलिकुलर की रिएक्शन अलग होती है, उसमें एक ही मोल में एक ही रिएक्शन के अंदर सब कुछ हो जाता है। यहाँ पे हमने क्या किया, एक बना, दूसरा कंपोनेंट है, हमने पानी भी तो इस्तेमाल किया है, तो पानी क्या करेगा, वाटर हमारे पास क्या आ जाएगा, जो एनायंस बने हैं यहाँ पे, यहाँ पे एच लगा देगा, तो आपके दो मोल्स बनके तैयार हो जाएंगे। यहाँ पे आप देखिए C S C C H O और यहाँ पे एक दूसरा मोल C S C C H O बनके तैयार हो गया। तो रेट्रो एल्डोल जब भी रिएक्शन होती है तो ये रिएक्शन क्या होता है, हाईली कंसंट्रेटेड मीडियम में होती है। हाईली कंसंट्रेटेड मीडियम होने की वजह से रिएक्शन बार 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 रिटेस होती रहती है, ठीक है। तो हाईली कंसंट्रेशन से ये बेनिफिट भी है। अगर हम रिएक्शन को पीछे ले जाना चाहते हैं तो हम कंसंट्रेटेड एनओएच का इस्तेमाल करेंगे, रिएक्शन को फॉरवर्ड ले जाना चाहिए चाहना चाहते हैं, अगर हम अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट बनाना है तो हम सेल्फ एल्डोल कराएंगे। तो बेसिक फंडामेंटल थे आपके एल्डोल वाली रिएक्शन के बारे में, जैसा कि मैंने बताया था वन बाई वन। तो बहुत बेसिक्स हैं, आपको वन बाई वन ये वीडियो देख करके चीज़ों को आपको क्या करना है, नोट डाउन करना है कि एल्डोल के बारे में क्या था, किस तरह से रिएक्शन हो रही थी, कौन से बेस इस्तेमाल किए जाते थे, ऑर्डर कितना वेरिड कर रहा था, इंटरमॉलिक्यूलर में किस तरह से रिएक्शन होती है, फाइव टू सिक्स रिंग का फॉर्मेशन होता है। रेट्रो एल्डोल में रिएक्शन बैकवर्ड नहीं जाती बिकॉज हाईली कंसंट्रेट आप बेस इस्तेमाल करते हो तो रिएक्शन पीछे जाने से बच जाती है, हमेशा रिएक्शन कहाँ जाती है, आगे। अगर अल्टीमेटली सेल्फ एल्डोल से हम कंपेयर करें तो रिएक्शन क्या हो जाती है, रिवर्स हो जाती है। अगर हम सेल्फ एल्डोल की बात करें तो सेल्फ एल्डोल में क्या होता था, सेल्फ एल्डोल में हमारा एल्डिहाइड के दो मोल कंबाइन होकर अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड प्रोडक्ट बनाते हैं एलिमिनेशन की बात। अगर हम उससे पहले की बात करें तो हमारा एल्डोल प्रोडक्ट बनता था। तो हम यहाँ पे क्या करते हैं, हमने एल्डोल प्रोडक्ट ही ले लिया, हमने क्या किया, एल्डोल प्रोडक्ट ले लिया, एल्डोल सेल्फ एल्डोल वाले का, हमने इसका बेस से ट्रीट करा दिया। बेस से ट्रीट कराने के बाद क्या होता है, जिसके अल्फा जो हाईली एसिडिक एच होता है वो रिमूव होगा, बेस का काम होता है हाईली एसिडिक एच को रिमूव करना, तो ओ के ऊपर क्या आ जाएगा आपका minus, then goes on resonance, हम ये रेजोनेट करा देंगे, तो रेजोनेट कराने पे ये बेटर लिविंग ग्रुप हो गया, ये रिमूव हो जाएगा यहाँ से, और जैसे रिमूव होगा आपका एक एसिटल्डिहाइड बन गया, एक इनोलेट वाला कंपोनेंट फिर से बन गया, यानी कार्बेनायन का फॉर्म बना है, यहाँ पे फिर से पानी से नहला देंगे इसको, तो यहाँ प्रोटॉन अटैच हो जाएगा, तो आपके दो मोल एल्डिहाइड यहाँ पे प्राप्त हो गए। आप जान गए होंगे कि सेल्फ एल्डोल में भी हमने दो ही मोल इस्तेमाल किया था और रेट्रो एल्डोल में दो ही मोल, वही भी रिवर्स में मिला है, हमें क्या मिला है, रिवर्स में रिएक्शन मिली हुई है, तो ये बेनिफिशियल है आपका। कई बार इसे अगर घुमा के क्वेश्चन पूछे तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। तो आज हम एल्डोल की बात कर रहे हैं, नेक्स्ट लेक्चर में, नेक्स्ट सेगमेंट में हम दूसरे नेम रिएक्शन की बात करने वाले हैं। आप वीडियो देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक शेयर करते रहिए। जिन लोगों को वीडियो पसंद है वो लाइक करें, जिनको नहीं पसंद आई वो जो भी करना चाहे वो कर सकते हैं। तब तक के लिए bye bye and take care.